प्यारे बच्चों, आज की हमारी कहानी का नाम है बदलाव का समय ब्रमदत एक अनुभवी चिकित सक्ते, चिकित सक्त यानी डॉक्टर लेकिन ब्रमदत अपने सभी बीमारों का इलाज अलग-अलग तरह की जड़ी पूटियों से करते थे वे सिर्फ अपने काम में ही अच्छे नहीं थे, बलकि उनका स्वभाव भी अपने मरीजों के साथ बहुत मधुर था वे कम ही शब्दों में बीमारों का हाल समझ कर एकदम सटीक दबा देते थे और जितनी हो सकती उतनी मदद भी करते थे धीरे धीरे उनकी ख्याती, उनकी वहवाही दूर दूर तक फैलने लगी अब ब्रमदत अपने गाउं से बाहर भी मरीजों को देखने जाने लगे वे अकसर लोगों से कहा करते हमें अपना काम पूरी इमानदारी से करना चाहिए अपने हर अच्छे काम के बाद इश्वर से प्रार्थना करनी चाहिए कि वे हमेशा हमारे काम को सफल बनाएं लोगों को उनकी बातें बहुत पसंद आती पहले जो उनके मरीज होते, वे ठीक होकर ब्रमदत को धर्मात्मा मान कर उनके भग बन जाते एक दिन ब्रमदत किसी मरीज को देखने दूसरे गाउं जा रहे थे रास्ता लंबा और सुनसान था इस रास्ते पर कई लुटेरे घुमा करते थे जो आने जाने वालों का कीमती सामान जबरदस्ती लूट लिया करते ऐसा ही एक लुटेरा एक पेड़ से उतर कर अचानक ब्रमदत के सामने आ गया लुटेरे ने अपनी तरफ से ब्रमदत को डराने धमकाने की बहुत कोशिश की मगर ब्रमदत बिल्कुल भी विचलित नहीं हुए पूरी तरह से शांत रहे ये देखकर लुटेरा गरच कर बोला अगर तुम अपनी जान की खैर चाते हो तो जो भी तुमारे पास है मुझे दे दो ब्रमदत ने कहा जो मेरे पास है वो मैं तुम्हें दे सकता हूँ पर तुम लेना नहीं चाहोगे ये जवाब सुनकर लुटेरा सोच में पढ़ गया मैं तो सब कुछ ले लेता हूँ बलकि छीन लेता हूँ ऐसा क्या है जो मैं लेना ही नहीं चाहता शायद ये आदमी समझ नहीं पा रहा है कि मैं क्या कह रहा हूँ इसलिए इधर उधर की बातें कर रहा है कोई नहीं इसे दोबारा डाराता हूँ लुटेरे ने फिर कहा आज तुम्हारे जीवन का आखरी दिन है समझे ब्रह्मदत ने बिना घबराय कहा मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता जो भी इस दुनिया में आया है एक ना एक दिन तो उसे वापस जाना ही है अब लुटेरा समझ नहीं पा रहा था कि क्या बोले कहां तो लोग उसे देखते ही धर-धर कापने लगते और कहां ये बूढ़ा आदमी मजे से मुझे जवाब पे जवाब दिये जा रहा है तभी वहां कुछ लोगों का आना हुआ उन्हें देखते ही लुटेरा एक पेड़ की आड में छिपकिया और उनकी बाते सुनने लगा सभी ने ब्रमदत को नमस्कार किया फिर एक आदमी ने हाथ जोड़ कर ब्रमदत से कहा वैद्यराज मेरे बेटे को एक महीने से बुखार है बहुत कुछ किया लेकिन कोई असर नहीं हो रहा ब्रमदत ने उससे कहा भाई तुम चिंता मत करो मेरे पास कुछ दवाएं हैं ये पाँच दिन तक अपने बेटे को देना इश्वर सब ठीक कर देंगे इसके बाद एक लड़का आगे आया और ब्रमदत के पैरों में गिर कर कहने लगा आपने शायद मुझे पहचाना नहीं मैं वही लड़का हूँ जिसकी तीन साल पहले आपने मदद की थी अगर आप उस मुश्किल घड़ी में मेरा साथ ना देते तो ना जाने क्या होता मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूँगा इन लोगों के साथ एक बुढ़ी औरत भी थी जिसके पास एक छोटा बच्चा था बुढ़ी औरत ब्रमदत से कहने लगी वैद्यराच हमारे परिवार में अब सिर्फ ये छोटा बच्चा और मैं ही हूँ हमारे पास एक गाय थी अब वो भी नहीं रही बच्चे को दूद की जरूरत है प्रिपया मेरी मदद कीजे ब्रमदत ने बुढ़ी औरत से कहा बहन चिंता मत बरो मेरे घर में एक गाय है बच्चे को लेकर तुम वही आ जाना और बाकी की जिंदगी वही रहना तुम्हें किसी चीज की कमी नहीं होगी लुटेरा ये सब बातें ध्यान से देख सुन रहा था सब लोगों के जाते ही उसने ब्रमदत से कहा आप तो महान है जिस वक्त आपकी अपनी जान खत्रे में है उस वक्त भी आप दूसरों की भलाई के बारे में सोच रहे हैं और एक मैं हूँ जो सिर्फ अपना जीवन चलाने के लिए दूसरों को डरा कर उनका सामान छीन लेता हूँ मेरा जीवन जीने का तरीका ही गलत है और ये कभी मेरे खयाल में ही नहीं आया ये सब जरूर मेरे पिछले जन्मों के पापों का ही फल है हे वैद्देराज, आप जैसे महान इंसान अगर मुझे आशिरवाद दें तो मैं भी अगले जन्म में अच्छा इंसान बनकर आपकी ही तरह सब की सेवा कर सकूँगा ब्रहमदत लुटेरे की बातों को सुनकर मुस्कुराए फिर उसे समझाते हुए बोले अच्छा इंसान बनने और दूसरों की मदद करने के लिए तुम्हें दूसरे जनम की जरूरत नहीं है आज तुमने ठान लिया कि तुम्हें अच्छा बनना है तो समझो तुम्हारा नया जन्म हो गया अगर इंसान खुद को बदलना चाहे तो आने वाला हर एक दिन उसके लिए एक नया जन्म हो सकता है तुम आज से ही अपने इस नय जीवन को समारना शुरू कर दो ये कहकर ब्रमदत अपने रास्ते पर आगे चल दिये और लुटेरा धन्ने होकर उन्हें जाते देखता रहा तो देखा बच्चो अच्छा काम शुरू करने के लिए किसी खास वक्त की जरूरत नहीं होती जब मन में ठान लिया तो समझो काम शुरू हो गया अच्छा तो बच्चो अब हम फिर जल्द मिलेंगे एक नई कहानी के साथ